अरे अभी नहीं
गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स और क्लास सिक्स।
अरे तो रुकते रुकते ना रुकेगा।
आप लोगों का आज chapter nine the head master reply देख लेते हैं। चैप्टर एट में हम लोगों ने पढ़ा था कि स्वामीनाथन और एक <clears throat> टीचर के बीच में कुछ बात विवाद हुए थे जो ओरिजिनल थे, ठीक है। उसके बाद स्वामीनाथन के पिताजी एक लेटर लिखते हैं और उसको स्वामीनाथन के द्वारा हेडमास्टर के पास पहुंचाया जाता है। उसी के बारे में ये चैप्टर है, उसी से रिलेटेड है। सबसे पहले समझ लेते हैं कि इसके राइटर कौन है। आर के नारायण, जो चैप्टर एट के भी थे और इसके भी वही हैं। जनरली इनका जो भी आपको देखने को मिलेगा स्टोरी हो या दूसरे चीज़, वो आपको साउथ के एक काल्पनिक मालगुडी से रिलेटेड मिलता है, उसी से रिलेटेड ये भी है। स्वामीनाथन जो है वो अपने क्लास में चार व्यक्तियों, चार पर्सन जो है, ठीक है, उन्हीं को हमेशा कॉन्फिडेंस में रखता है, यानी कि उन्हीं को हमेशा अपने साथ रखता है। बाकी सबसे उसकी उतनी नहीं रहती है और ये चारों से वो ज़्यादा एडमायर भी रहता है अपने क्लास में। सबसे पहला बात किया जाए तो सबसे पहला जो है वो है सोमू। सोमू कौन है? क्लास का मॉनिटर है, जो बहुत ही आसानी तरीके से अपने आप को <clears throat> चलाता है। वो इस प्रकार से चलाता है कि जैसे उसने एक व्यवसाय खोल रखा हो, वाट एवर इट वाज, जो भी हो, जो वो एब्सोल्यूट कॉन्फिडेंस एंड कामनेस से करता है, यानी कि शांतिपूर्वक सभी कामों को वो करता है। इसके अलावा वो टीचर को हमेशा परेशान करते रहता है। No teacher ever put to him any question in the class, और आज तक कोई भी शिक्षक उससे क्लास में एक भी क्वेश्चन नहीं पूछे हैं। एनीवन, किसी ने भी पूछने की कोशिश की तो वह उनका जवाब दे देता। सिर्फ और सिर्फ एक ही व्यक्ति थे जो उनसे क्वेश्चन पूछ सकते थे, और वो कौन थे? हेडमास्टर, जो उसके रिलेशन में अंकल लगते थे। उसके पास दूसरा कौन था? दूसरा था मनी। मनी जो था वो बहुत ही माइटी गुड फॉर नथिंग, अच्छा तो था लेकिन ज़्यादा नहीं। He towered above all the other boys of the class. इससे सारे दूसरे मतलब कि क्लास के बच्चे हमेशा इससे दूर रहा करते थे। वो कभी भी, क्या कह सकते हैं कि कभी भी नहीं स्कूल में बुक लेकर आता था और ना ही कभी होमवर्क कर कर आता था। ही केम टू क्लास, उसका मोनोपोली था, क्लास में आता, लास्ट बेंच पर जाता और सो जाता।
कभी किसी टीचर ने उससे पूछने की कोशिश भी नहीं की। एक बार एक टीचर ने उससे यह बात पूछने की कोशिश की तो वो अपना जीवन त्याग चुका था, यानी कि जीवन गंवा चुका था। इस कारण से उसे कोई भी नहीं पूछा करते थे, सब कोई उसे डरा करते थे। लेकिन मनी जो था <clears throat> वो हमेशा उसके साथ, स्वामीनाथन के साथ रहा करता था।
हाँ दे दिया। दे दिया उनको।
ठीक है,
भेंट हुआ था।
आमतौर पर अगर देखा जाए तो मनी जिस रास्ते से गुजरता उस रास्ते में लोग क्या करते, लोग दोनों तरफ साइड में खड़े हो जाते और उसे जाने देते, कभी उसको कोई भी डिस्टर्ब नहीं करता।
दे दिया घर पे आ गया। ठीक है।
Wearing his cap at an angle, एक कैप पहनने आता है जो एंगल की तरह है, तमिल नोबल अपने हाथ में ले लेता है और इस प्रकार से स्कूल में वो इंटर करता है कि जिससे जो स्कूल के जो पुराने चपरासी हैं वह उसे पहचान सके। In most of the classes, अगर ज़्यादातर क्लासों में बात की जाए तो उसके फ्रेंड्स काफ़ी ज़्यादा थे। करता क्या था, आके नीचे पीछे बैठ के सो जाएगा तो पास तो करेगा नहीं, यानी कि सारे जो थे उसके फ्रेंड ही हो गए थे स्कूल में। <clears throat> स्वामीनाथन जो था अपने फ्रेंड्स पर प्राउड भी करता था, ये दोनों पर, चाहे आपके मनी हो गए या सोमू, दोनों पर उसे फ्रेंडशिप पर एडमायर था। <clears throat> वाइल अदर दूसरे जो थे वो हमेशा मनी से दूर भागा करते थे क्योंकि उसके स्ट्रेंजर के बारे में वो जानते थे। मनी से एक बार स्वामीनाथन ने पूछा कि तुमको ये स्ट्रेंजर किस प्रकार से प्राप्त होते हैं, किस प्रकार से तुम ऐसी कामें कर लेते हो जो हम लोग नहीं कर पाते हैं। तो बताता है कि मेरे पास दो लकड़ी के गट्ठे हैं, दो छोटे-छोटे, उन्हीं से मुझे यह शक्तियाँ प्राप्त होती हैं, जब मुझे ज़रूरत होती है तब मैं उन्हीं से प्राप्त करता हूँ। उसके बाद एक और फ्रेंड था स्वामी का जिसका नाम था शंकर, जो क्लास का मोस्ट ब्रिलियंट बॉय था, सबसे ज़्यादा। किसी भी प्रॉब्लम को वो बहुत ही आसानी से सॉल्व कर लेता या पाँच मिनट में ही बना देता, और हमेशा उसका स्कोर जो था वो 90% या 90% से एबव रहा करता था। There was a belief among a section of the boys that if only he started cross examine the teacher. एक ही लड़का था जो क्लास में टीचर से क्रॉस एग्जामिन कर सकता था, बाकी सब तो टीचर के क्वेश्चन पूछने के बाद ही सो जाते थे, जैसा लग रहा है। अनदर सेक्शन था उसका कि शंकर जो था वो बहुत ही ब्रिलियंट था और हर चीज़ों का एडवांस में ही सॉल्यूशन बनाकर रखता था, यानी कि पहले से ही सॉल्यूशन तैयार रखता था। एक और लोग कहते थे कि he was said to receive his 90% as a result of washing cloth for his master. कुछ लोग कहा करते थे कि वो 90% इस प्रकार से प्राप्त करता है क्योंकि वह अपने मास्टर के कपड़े धोया करता है। He could speak to the teacher in English in the open classes. जब क्लासेस चलते थे तो इतना एबल था शंकर कि अपने शिक्षक से अंग्रेजी में बात कर सकता था। वो क्या-क्या जानता था? वो रिवर्स के बारे में जानता था, माउंटेन्स के बारे में जानता था, कंट्रीज़ के बारे में जानता था। ये सभी जानकारी उसके पास पर्याप्त मात्रा में थी।
He could repeat history in sleep और जब सोता तो इतिहास को दोहराता, यानी कि बोलते बोलते वो सोचता था। ग्रामर तो वो लगता था कि जैसे कि खेलते हुए पढ़ लेता था। His face was radiant with intelligence इतना वो तेज था कि कोई उसे पूछता नहीं था। <coughs> लेकिन जब भी वो क्लास में आता, <coughs> उसके नोज़ से हमेशा डैम्प होते रहती और बाकी सब जो थे, हेयर जो था उसका ब्रेड था, फ्लावर्स की तरह उठे उठे थे, यानी कि वेल मेंटेन होकर नहीं आता था। Swaminathan looked on him as a marvel. He was very happy when he met Mani, see eyes to eye with him and admit Shankar to their company. Swaminathan बहुत ही खुश था जब उसने मनी और सोमू के साथ अपने टीम में शंकर को उसने जोड़ रखा था। Mani liked him in his own way and brought down his heavy fist on Mani अपने तरीके से काम करता और सभी चीज़ों को अपनी मुट्ठी में करके रखना चाहता था। He would scratch his head and ask where the bleaching pool of scratchy youngsters got all the brain from and why he should not part with a little of it. वो हमेशा अपने सर को खुजलाते रहता और कुछ कुछ बोलते रहता और कहता कि किस प्रकार से तुम मेरे एक पार्ट के छोटे से हिस्से में हो। ठीक है, कल हम इसके आगे पढ़ेंगे। Thank you.
Good morning students, class six. आज हिंदी में पढ़ना है आपको पाठ पंद्रह, जिसमें है सोना। तो इसमें सोना जो है, इसमें एक हिरनी का नाम है सोना। इसमें लेखिका ने एक हिरनी के के सौंदर्य और कार्यकलापों का सुंदर वर्णन किया है और हिरनी का नाम है सोना। उसी पर यह सारा कहानी जो है आधारित है। उसी के बारे में बताया गया है हिरनी के बारे में कि वो कैसा जीव है, उसके बारे में वर्णन किया गया है, उसकी सुंदरता के बारे में। तो उसी कहानी को आज हम लोग पढ़ेंगे। सोना अचानक आई थी, परंतु वह तब तक अपनी शैशवावस्था भी पार नहीं कर सकी थी। जब वो उसमें इतनी छोटी थी, जब उसको लाया गया, लेखिका अपने घर में लाई थी, तो बहुत वो छोटी थी, तो उसको लेखिका ने पाला। तो उसके आगे क्या हुआ, सुनहरे रंग के रेशमी लच्छों की गांठ के समान उसका कोमल लघु शरीर था। उसके शरीर का वर्णन कर रही है लेखिका कि वो जब आई थी, छोटी सी थी बच्ची, तो उसमें वो कैसी थी वो हिरनी, छोटा सा मुंह और बड़ी बड़ी पानीदार आंखें, देखती थी तो लगता था कि अभी छलक पड़ेगी।
परंतु उस बेचारे हिरन शावक की कथा तो मिट्टी की ऐसे व्यथा कथा है जिसे मनुष्य की निष्ठुरता गढ़ती है। वह ना किसी दुर्बल खान के अमूल्य हीरे की कथा है और ना ही अथाह समुद्र के बहुमूल्य मोती की। प्रशांत वनस्थली में जब जुगाली करता हुआ मृग समूह शिकारियों की आहट से चौंक कर भागा, तब सोना की माँ भागने में असमर्थ रही। मृग शिशु भाग नहीं सकता था, अतः मृगी माँ ने अपनी संतान को अपने शरीर की ओट में सुरक्षित रखने के लिए प्रयास में अपने प्राण दे दिए। जब शिकारी आया उसको करने के लिए तो सब तो और भी जो हिरन था भाग गया, लेकिन वो जो नहीं भाग सकी, अपने बच्चे की मोह माया में वहीं रह गई और शिकारी ने उसे मार दिया। शिकारी मृत हिरनी के साथ उसके जीवित शावक को उठा लाए। तो हिरनी जब मर गई तो उसके बच्चे को भी वो शिकारी जो था साथ में ले आया। उनमें से किसी के परिवार की दयावान गृहिणी और बच्चों ने उसे पानी पिला, दूध पिला पिला कर दो चार दिन जीवित रखा। किसी बालिका को मेरा स्मरण हो आया और वह अनाथ शासक को मेरे पास ले आई। उसके बचने की आशा भी धूमिल थी, परंतु मैंने उसे स्वीकार कर लिया। स्निग्ध सुनहरे रंग के कारण अब उसे सोना कहने लगे। जब उसकी माँ मर गई, छोटे से हिरनी के माँ मर गई, शिकारी ने इसको मार दिया, तो किसी तरह वो लेखिका के पास वो उसका बच्चा पहुँच गया। तो उन्हें उसका ही बचने का कोई उम्मीद नहीं था, लेकिन उसको देखकर उसको दया आई और उसको उन्होंने ठीक से पाला पोसा और उसको इसका शरीर पर जो सुनहरा रंग था, जिसके कारण उसका सोना नाम पड़ गया, उसको सोना कहने लगे। दूध पिलाने की शीशी, ग्लूकोज, बकरी का दूध आदि सब कुछ एकत्र करके उसे पालने का कठिन अनुष्ठान प्रारंभ हुआ। अब छोटे से बच्चे को जिसकी माँ नहीं है उसको पालने में कठिनाई होती है, तो उसी तरह लेखिका को भी कठिनाई हुई पालने में, तो वो पाल रही है उसको, उसका खाने पीने का, रहने का सब व्यवस्था उसको छोटे से बच्चे का कर दी ताकि वह बच जाए। उसका दिन भर का कार्यकलाप भी एक प्रकार से निश्चित था। वह विद्यालय और छात्रावास की ऐसी प्रिय साथीन बन गई जिसके बिना छात्राओं को का किसी काम में मन नहीं लगता था।
दूध पीकर और भींगे चने खाकर सोना कुछ देर कंपाउंड में चारों ओर पैरों को संतुलित कर चौकड़ी भरती। और स्कूल था वहीं पर, स्कूल में वो क्या करती, वो छोटे से वो हिरनी, वो अपना वहाँ पर दूध पी लेती, चना खा लेती और उसके बाद पूरे ग्राउंड में वो मैदान में खेलती कूदती, बच्चे लोग का भी मन लगता उसके साथ। वह छात्रावास पहुँचती और प्रत्येक कमरे के भीतर बाहर निरीक्षण करती। सवेरे छात्रावास में विचित्र सी क्रियाकलाप रहती और क्रियाकलाप विचित्र सी क्रियाशीलता रहती है और कोई छात्रा हाथ मुँह धोती है, कोई बालों में कंघी करती है, कोई साड़ी बदलती है, कोई अपनी मेज़ की सफ़ाई करती है, कोई स्नान करके भीगे भीगे कपड़े सूखने के लिए फैलाती है और कोई पूजा करती है। सोना के पहुँच जाने पर इस विविध क्रम संकुल, संकुलता में एक नया काम और जुड़ जाता है। सभी जो बच्चियाँ उसमें रहती हैं हॉस्टल में, वो सब अपना अपना काम सुबह में करती हैं, कपड़ा सुखाना, नहाना, पूजा करना। उसी में ये हिरनी का बच्चा जो है वहाँ पर पहुँच जाती है। कोई छात्रा उसके माथे पर कुमकुम का बड़ा सा टीका लगा देती है, कोई उसके गले में रिबन बाँध देती है, कोई उसे पूजा के बतासे खिला देती है। मेस में उसके पहुँचते ही छात्राएँ ही नहीं, नौकर चाकर तक दौड़ आते हैं। सभी उसे कुछ न कुछ खिलाने को उतावले रहते हैं, परंतु उसे बिस्कुट को छोड़कर कम खाद्य पदार्थ पसंद थे। वो बिस्कुट को छोड़कर बाकी और भी जो चीज़ था उसको खाना वो ज़्यादा पसंद नहीं करती थी। तो आज इतना ही, और बाकी जो होगा कल को पढ़ाया जाएगा आपको। आधा आज पढ़ा दिया गया, आधा कल पढ़ाया जाएगा। धन्यवाद।